हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ कविता और आज है फिल्मी फ्राइडे हर फ्राइडे बॉक्स आफिस पर कोई न कोई फिल्म रिलीज होती है और आज थेटर्स पर दस्तक दी है जौन इब्रहाइम और डाइना पैंटी की फिल्म प्रमाणू दे स्टोरी ओफ पोकरन ने ये फिल्म एक रियल बेस्ट स्टोरी है अगर आप इस हफसे इस फिल्म को देखने का मन बना रहे हैं तो पहले इस फिल्म का रिव्यू जान ले और ये फिल्म देखने लाइक है या नहीं शुरुआत करते हैं फिल्म की कहानी के साथ फिल्म की कहानी साल 1998 में हुए पोकरन प्रमाणू परिक्षन पर बेस्ट है। फिल्म में जॉन और डाइना ने भारतिय सेना अभिकारी का रोल अदा किया है। जो अपनी जान हतेली पर लेकर प्रमाणू परिक्षन करते हैं। बतादे कि क्रिटिक्स की तरफ से इस फिल्म को अच्छे रिव्यूज मिले है। क्रिटिक्स का कहना है कि डारेक्टर अभिशेक शर्मा ने फिल्म में हर एक चीज़ को बखुबी धंग से दिखाया है। फिल्म देखते वक्त आपको गर्म महसूस होगा। फिल्म का स्क्रीन प्लेश शानदार है। क्रिटिक्स ने फिल्म के डारेक्शन, सिनेमेटर ग्राफी और लोकेशन की भी तारीश की है। इतना ही नहीं फिल्म का क्लाइमेक्स बहुत ही जबर्दस है। फिल्म में जॉन के डायलोग जी आपको काफी पसंद आएंगे। बात करें स्टार्ट की आक्टिंग की तो जॉन और डाइना ने उम्दा आक्टिंग की है। वहीं सुपोर्टिंग रोल में वोमन इरानी और अनुजा साथे ने भी शानदार काम किया है। फिल्म का म्यूजिक भी ठीक ठाक है। और ओवरॉल क्रिटिक्स का कहना है कि अगर आपको एक अच्छी फिल्म देखनी है तो आप ये फिल्म देख सकते हैं। बताते कि क्रिटिक्स ने इस फिल्म को 3.5 स्टार्स दिये हैं। बॉलिवूड की हर खाबर के लिए आप बने रहे हमारे साथ।